दोस्तों नमस्कार। कभी ना कभी आपकी ज़िंदगी में ऐसा क्षण ज़रूर आया होगा जब आपके पास इस रेगुलेटर को पाइप से अलग करना पड़ा hey guys what's up how are you कैसे हैं आप लोग? मैं आपसे एक चीज़ कहना चाहता हूँ कि आप लोगों की ज़िंदगी में कभी ना कभी ऐसा क्षण आया होगा जब आपके घर में लंबी सांस लेते समय एक गैस लीक होती है। तो वो गैस अगर आपकी लीक हो रही है, इसका मतलब यह है कि आपका पाइप जो है खराब हो चुका है और वह लीक कर रहा है तो उसके लिए बदलने के लिए आपको नया पाइप लेना है। अब नया पाइप लेने के लिए समस्या क्या है? आप जानते हो कि उसको खींचना है, तोड़ना है, निकालना है, लेकिन कैसे भी हो पाइप को अलग करना है रेगुलेटर से। तो दोस्तों कैसे होगा? अब ये एक चैलेंज है। दोस्तों नमस्कार। कभी ना कभी आपकी ज़िंदगी में ऐसा क्षण ज़रूर आया होगा जब आपके पास इस रेगुलेटर को पाइप से अलग करना पड़ा हो, क्योंकि गैस लीक होने का खतरा रहता है, तो इसलिए सुरक्षा की दृष्टि से नया पाइप आपको लगाना होता है। अब इसके लिए समस्या है कि इसको किस तरह से निकाला जाए यहाँ से। तो सबसे बड़ी चीज़, आपने पहला हथियार इसको अपनाया होगा, निश्चित रूप से फेल हुए होंगे। दूसरा हथियार आपने प्लास अपनाया होगा, परेशानी हुई होगी, खींचा होगा, हो सकता है आपको हाथ पैरों में कभी कहीं दर्द चोट भी आ गई हो, ये भी हो सकता है। तो इस ये दोनों तो फेल हो चुके हैं। तीसरा क्या पता आप लोगों ने मोमबत्ती से माचिस के साथ इसको यहाँ इस जगह पर गर्म करके भी आपने प्रयास किया हो, लेकिन क्या दोस्तों आप इन चीज़ों में सफल हो पाए? आपका क्या जवाब है? नहीं ना? यही जी है। मैं भी आपसे दोस्तों यही बात करने चाह रहा हूँ कि ये तीनों उपकरण जो कि आपको इस रेगुलेटर को इस पाइप से अलग करने के लिए, ये ना चाकू काम आता है, ना प्लास काम आता है, जैसा कोई टूल काम आता है, और ना ही मोमबत्ती और आग। तो फिर अब बचा क्या? निकालना तो है, समस्या अपनी जगह पर आज भी खड़ी है। तो इसके लिए सबसे आसान तरीका दोस्तों जो है वो है एक ऐसा तरीका जो कि निश्चित रूप से आपके लिए फायदेमंद भी है, कारगर भी है और कम हैजार्डस है। दोस्तों ये वाला जो रेगुलेटर है यहाँ पर से तो थोड़ा बहुत खींचतान करके निकल सकता है। तो दोस्तों मैं आपको लिखा लेके आ चला हूँ पानी के गर्म नल की तरफ को, जो कि हमने अभी गर्म किया है। यहाँ पर से इसको गर्म करते रहें लगातार लगातार लगातार। पानी से इसमें देखिए भाप निकल रही है। गर्म पानी इसमें डालें तो ये लूज हो जाता है। लूज होकर के यहाँ से इस जगह को जहाँ पर से इसने इसको जकड़ के रखा हुआ है, क्योंकि इसमें लोहे का तार होता है अंदर से और अंदर से उसकी रबर होती है। रबर जो है गर्म पानी से एक्सपेंड हो जाती है और वो जो है खुल जाती है और आसानी से आपका निकल जाता है, बिना चोट लगाए अपने शरीर को दर्द किए हुए ये आपका हो सकता है। दोस्तों मैं आपको इसका एक बहुत आसान तरीका भी बताने जा रहा हूँ। पानी को जो रनिंग वाटर है जो गर्म हो चुका है आपका गीजर से, उसमें भी डाल दें, या उसका एक और शॉर्टकट तरीका मैं आपको बता देता हूँ जिससे कि आपको बिना परिश्रम किए बल्कि लूज आसानी से निकल जाएगा। दोस्तों आप एक मग में इस तरह से पानी ले लें, लगभग सेवेंटी फाइव परसेंट इस मग के पानी ले लें, ताकि आपका ये जो ऊपर वाला पार्ट है ये आपका ना उसमें टच हो। हाँ, नीचे वाला जो पार्ट है रेगुलेटर जहाँ से जुड़ा होता है वहाँ पर का आपका डिप रहे। गर्म पानी होना चाहिए जिसमें भाप निकले। ये समझ लीजिए बहुत तेज पानी, मतलब सिक्सटी के नियर अबाउट टेम्परेचर हो अगर आप वहाँ से ले रहे हैं तो वो पानी जो है इसका जो रबर है इसके अंदर की, जैसा कि मैं आपको दिखा रहा हूँ ये तो ये रबर जो अंदर का पार्ट है, ये जो है लूज हो जाता है, ठीक है? तो ये लूज होता है तो ऐसे ही जैसे ही आप थोड़ा सा हल्का सा प्रेशर देंगे, बाहर को खींचेंगे तो निकल जाता है। ये मैं आपको अब करके दिखा रहा हूँ। देखिए ये मैंने निकाला है गर्म पानी से यहाँ से, और उसके बाद आपको इसको जैसे ही थोड़ा सा भी बहुत ढीला हो चुका है ये, और इसको हल्का सा आप प्रेस खींचेंगे, ये देखिए बहुत आसानी से निकल गया, ना मेहनत ना कोई वो तरीका, और जिसमें आपको हाथ पैर को नुकसान हो, और सीधे रिलीज हो जाता है। ये रबर देखिए आपका खुल चुका है और इसे ढीला भी हो चुका है, तो इसको आप छोड़ दीजिए और नया जो है रबर इसमें लगा दीजिए। तो दोस्तों आज हमने इस वीडियो से ये जाना कि रेगुलेटर से पाइप को निकालने के लिए हम इन तीनों चीज़ों से हटकर फोकस करेंगे गर्म पानी के टब पर। Thank you. अगर वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि ये हर घर की एक महीने में एक बार होने वाली समस्या जरूर है। Thank you.